तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपका अपने चैनल AASHI EDUCATIONAL पर। तो जैसे हम सभी जानते हैं कि यहाँ पर हम जो सीरीज चल रही है हमारे हमारे चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर, तो जो यूपी ट्रिपल सी जो पीईटी एग्जाम कंडक्ट करवाता है उसके कुछ important general question, general awareness के क्वेश्चन हम यहाँ पर लेके आए हैं। तो आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और इसी तरह का वीडियो पाने के लिए अपना चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें ताकि उनको भी कुछ हेल्प हो जाए। चलिए तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कुछ, अ, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो कि एग्जाम में बनने के बहुत चांस हैं। याद रखिएगा, आप इसमें से लगाइएगा कितनी क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। तो पहला क्वेश्चन है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किस देश के राष्ट्रपति के सम्मान में स्थापित किया गया था? ऑप्शन है थाईलैंड, वियतनाम, इंडोनेशिया, फिलीपींस। तो यहाँ पर आपको जो राइट आंसर बताना होगा, इसका जो राइट आंसर क्या है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, फिलीपींस। जो फिलीपींस के जो राष्ट्रपति थे, सातवें राष्ट्रपति थे फिलीपींस के राष्ट्रपति, तो उन्हीं के याद में ही, उन्हीं के याद में यानी उनके जो राष्ट्रपति क्या थे वो तो रेमन मैग्सेसे, उनके नाम, रेमन मैग्सेसे ही नाम था उनका राष्ट्रपति का। कैसे कितने नंबर के थे वो थे सेवन्थ वे, सेवनवें नंबर के थे। कहाँ के थे? इंडोनेशिया के थे। और इनको जब ये पुरस्कार देने की शुरुआत कब से हुई? ये हुई थी 2000 से। याद रखिएगा 2000 से ये पुरस्कार देने की शुरुआत हुई और सातवें राष्ट्रपति रहे थे ये कौन? रेमन मैग्सेसे राष्ट्रपति रहे थे और ये, अ, फिलीपींस के राष्ट्रपति थे। तो उन्हीं की याद में ये पुरस्कार दिया जाता है। और ये कहाँ के राष्ट्रपति? इंडोनेशिया। याद रखिएगा फिलीपींस, इंडोनेशिया। चलिए अगला क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक का अध्यक्ष कौन है? विश्व बैंक का अध्यक्ष कौन है? देखिए यहाँ पर, अ, अभी जो चेंज हो चुकी हैं, कौन, अ, 2000 कब हुए हैं? ये हुए हैं जून में। याद रखिए जून 2023 में ही ये चेंज हुए हैं। ये वो कौन है? ये हैं अजय, अजय बंगा। अजय बंगा जो कि विश्व बैंक का, अ, विश्व बैंक के जो अध्यक्ष हैं अजय बंगा है, जो जून 2023 में बने हुए हैं। इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है, याद रखिएगा ये मिसप्रिंट हुआ है। तो इनमें से एक ऑप्शन आप लिख लीजिएगा, none of these, none of, of these. तो ऑप्शन हमारा नन ऑफ these हो जाएगा, यानी, अ, जो सही आंसर है वो क्या है? अ, हमारा सही आंसर है अजय बंगा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। लक्षद्वीप के लोग कौन सी भाषा बोलते हैं? मलयालम, तमिल, कन्नड़, तेलुगु। तो क्वेश्चन नंबर 3 का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए होगा राइट आंसर। मलयालम लक्षद्वीप के लोग, अ, मलयालम की भाषा बोलते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे।
रेड क्लिफ अंतर्राष्ट्रीय सीमा किन दो देशों के बीच है? तो देखिए यहाँ पर आपको बता दें कि जो रेड क्लिफ अंतर्राष्ट्रीय सीमा है दो किन दो देशों के बीच है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा भारत एंड पाकिस्तान। भारत और पाकिस्तान के बीच रेड क्लिफ रेखा बनती है। चलिए अब ये कब बनी थी? तो ये बनी थी 17 अगस्त को, याद रखिएगा 17 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को यह रेखा बनी। जब विभाजन हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच, उसी दौरान sir Radcliffe sir Radcliffe ने ये विभाजन किया था और ये उसका और उन्हीं के नाम पर ये नाम पड़ा अंतर्राष्ट्रीय सीमा कौन सी, रेड क्लिफ रेखा। चलिए और भी बात कर लेते हैं, भारत और चीन के मध्य कौन सी चलती है? ये है मैक मोहन रेखा, मैक मोहन रेखा। भारत और बांग्लादेश के बीच कौन सी है ये आपको बताना है, कौन सी भारत बांग्लादेश के बीच। और, और भी बताते हैं आपको पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में कौन सी है? ये है डूरंड रेखा। कौन सी है? डूरंड रेखा। भारत माता नामक प्रसिद्ध पेंटिंग के चित्रकार कौन थे? तो भारत माता नामक पेंटिंग के चित्रकार कौन थे? तो ये कौन है? आपको, आपके सामने जो ऑप्शन दिए हैं इनमें से बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा अवनींद्रनाथ, अवनींद्रनाथ टैगोर। अवनींद्रनाथ टैगोर ने ही सन 1905 में, 1905 में यह पेंटिंग भारत माता की जो पेंटिंग बनाई थी इन्होंने ही बनाई थी। कौन? अवनींद्रनाथ टैगोर ने। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, किस विधेयक के द्वारा भारत सरकार एक वर्ष के लिए राजस्व संग्रह का प्रस्ताव देती है? तो किस विधेयक के द्वारा देती है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वित्त विधेयक। इसी के द्वारा भारत सरकार एक वर्ष में राजस्व संग्रह का प्रस्ताव देती है। और ये जो वित्त विधेयक है ये किस अनुच्छेद के द्वारा है? तो ये होता है आर्टिकल 112। जो वित्त विधेयक है ये आर्टिकल 112 में इसका वर्णन है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। भारतीय संसद के ऊपरी सदन का नाम क्या होता है? देखिए इसमें तो भारतीय हमारी संसद होती है, भारत में संसद में कुल दो सदन होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक तो लोकसभा होती है, एक राज्यसभा होती है। लोकसभा को निम्न सदन बोला जाता है और जो ऊपरी सदन बोला जाता है यानी उच्च सदन जो बोला जाता है वो हमारे किसको बोला जाता है? ये बोला जाता है राज्यसभा को। ये भारतीय संसद की बात कर रहे हैं तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब यहाँ पर बात कर लेंगे राज्यसभा का जो वर्णन है किस अनुच्छेद में है, जो राज्यसभा बनती है किस आर्टिकल के तहत बनती है? तो ये आर्टिकल बनती है अस्सी के तहत। आर्टिकल अस्सी के तहत बनती है और इसकी अधिकतम जो अधिकतम जो जनसंख्या है, अधिकतम सदस्यों की संख्या है वो कितनी है? वो है ढाई सौ। कितनी है? ढाई सौ। याद रखिएगा, क्वेश्चन ऐसे ऐसे ही बिल्कुल पूछ ले जाते हैं। अब यदि राज्यसभा में पूछ लिया जाए कि राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं तो कितने किए जाते हैं? तो राष्ट्रपति के द्वारा जो सदस्य मनोनीत किए जाते हैं वो कौन से, वो कितने होते हैं? उनकी संख्या है कुल बारह। बारह सदस्य ऐसे हैं जो राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। किसमें? राज्यसभा में। आर्टिकल अस्सी में ये वर्णित है और जो जो अधिकतम संख्या है सदस्यों की वो कितनी है? दो सौ पचास। चलिए, किन देश को, किस देश को हजारों झीलों की भूमि के रूप में जाना जाता है? तो हजार भूमि, हजार झीलों की भूमि किसे बोलते हैं? तो ये बोलते हैं फिनलैंड को। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? B is the right answer. Finland को हजार देश की भूमि कहा जाता है। आपको कमेंट करके ये बताना है कि प्यासी प्यासी जमीन का देश किसे बोलते हैं, यानी प्यासी भूमि का देश किसे बोलते हैं? ये किसे बोलते हैं? ये बोलते हैं ऑस्ट्रेलिया को। किसे बोलते हैं? जो प्यासी भूमि का देश होता है वो कौन सा है? प्यासी भूमि। याद रखिएगा, क्वेश्चन आता हुआ है, प्यासी भूमि का देश ये है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है? और सफ़ेद हाथियों को, सफ़ेद हाथी कहाँ पाए जाते हैं? सफ़ेद हाथियों का देश कहाँ कहाँ पाया जाता है? ये आपको कमेंट करके बताना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दो सदनों की संसद के बीच गतिरोध के मामले में संयुक्त बैठक की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? देखिए, जब भी आप, जबकि ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि दो सदनों में जब भी अचानक से कोई सदन बुलाया जाता है तो उसकी, जब भी कोई संयुक्त बैठक होती है तो उसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो उसकी अध्यक्षता करते हैं कौन? लोकसभा अध्यक्ष। कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष, जो कि स्पीकर होता है लोकसभा का, वही जो इसकी अध्यक्षता करेगा जब कोई सदन बुलाएगा तो। तो कुल कितने सदन होते हैं? हमें पता है कि दो सदन होते हैं हमारे भारतीय संसद में, एक तो राज्यसभा, एक होती है लोकसभा। तो लोकसभा का अध्यक्ष ही इसकी जो संयुक्त बैठक होती है उसकी अध्यक्षता करता है। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा शहर सुदूर पूर्व में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? लखनऊ। लखनऊ जो सुदूर पूर्व स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है? वेटिंग फॉर द महात्मा पुस्तक के लेखक कौन है? वेटिंग फॉर द महात्मा के लेखक कौन है? तो ये हो जाएगा option number A, R K Narayan is the right answer, option number A. चलिए अगले क्वेश्चन है, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल कितना है? संसद के जब दो सदनों होते हैं उनके, पहले तो आप ये बताइए कि इस भारतीय संसद में मतलब एक साल में एक एक साल में कितने सत्र होते हैं? तो ये आप होते हैं कितने? कुल तीन सदन, तीन सत्र बुलाए जाते हैं। याद रखिएगा, एक साल में तीन सदस्य होते हैं, तीन सदन तीन सत्र बुलाए जाते हैं, लेकिन इस अधिकतम तीन सत्र के बीच जो अंतराल होता है वो कितने का होना चाहिए? वो होता है छः माह का, छः माह का अंतराल होना चाहिए। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, अगला जो क्वेश्चन है, राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं के लिए निर्धारित अधिकतम अधिकतम सदस्य संख्या क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 500। 500 अधिकतम जनसंख्या, अधिकतम संख्या है। लेकिन अधिक ये है अधिकतम, ये क्या है? अधिकतम, ये है अधिकतम। लेकिन यदि न्यूनतम पूछी जाए कि कम से कम कितनी होनी चाहिए तो होनी चाहिए 60, 60 से कम नहीं होनी चाहिए, 60 से कम ना हो। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। 2011 की जनगणना के अनुसार देश में कुल लिंगानुपात कितना है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या है? 940, ऑप्शन नंबर बी में हो जाएगा। देखो 940, 940 महिलाओं पर 1000 पुरुष, या कहें 1000 पुरुष पर 940 महिलाएं हैं, ये लिंगानुपात होता है। अब वो यदि बात की जाए कि भारत की, भारत में जो जनसंख्या घनत्व है वो कितना है, तो ये है तीन सौ बयासी, तीन सौ बयासी वर्ग किलोमीटर, तीन सौ बयासी वर्ग किलोमीटर। अब पूछ लिया जाता है यदि कि सबसे अधिक साक्षरता किस, आ, किस राज्य की है, तो ये हो जाएगी केरल की। क्या हो जाएगी? केरल की। केरल में कितनी है? तो ये है केरल, केरल में कितनी है? 93.91%। ये है केरल की सबसे अधिक साक्षरता। और यदि सबसे कम पूछी जाए तो कम है किसकी? बिहार की। किसकी है? बिहार की। बिहार की कितनी है? वो है sixty one point eight zero, eight zero percent. चलिए तो इसी तरह अगला क्वेश्चन की बात करेंगे। पश्चिम बंगाल में कितने, पश्चिम बंगाल कितने देशों के साथ सीमा साझा करता है? तो देखिए पश्चिम बंगाल में कितने, पश्चिम बंगाल के, पश्चिम बंगाल किन किन देशों के साथ अपनी सीमा बनाता है? तो आपको बता दें कितने कुल कितने देश हैं, तो वो है कुल तीन। तीन देश ऐसे हैं जो पश्चिम बंगाल से लगते हैं। अब वो कौन-कौन से हैं ये आपको बताना है। तो देखिए आपको बता दें कि जो पूर्व में है, पूर्व में पड़ता है बांग्लादेश, बांग्लादेश, उत्तर में पड़ता है भूटान, और उत्तर पूर्व में, उत्तर पूर्व में पड़ता है नेपाल। ये तीन देश जो हैं पश्चिम बंगाल के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में नौटंकी एक लोक नृत्य है? देखिए इसकी जो बात करेंगे नौटंकी, नौटंकी किस राज्य का लोक नृत्य है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number B, Uttar Pradesh. Uttar Pradesh का जो लोक नृत्य है वो कौन सा है? नौटंकी है। चलिए और कुछ महत्वपूर्ण बात कर लेते हैं। जो राजस्थान का क्या है, राजस्थान का जो है ये है घूमर, याद रखिएगा घूमर लोक नृत्य है राजस्थान का। और तमिलनाडु की बात करेंगे तो तमिलनाडु का कौन सा है? तमिलनाडु का है भरतनाट्यम, भरतनाट्यम।
और गुजरात की यदि बात करें तो सभी को पता होगा गुजरात का कौन सा है, तो ये है गरबा। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे प्राचीन संगीत वाद्य यंत्र कौन सा है? सबसे प्राचीन सबने यानी सबसे पहले कौन सा वाद्य यंत्र बना हुआ था, तो ये कौन सा था सबसे पहले? तो ये हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा veena. Option number C is the right answer. चलिए अगला क्वेश्चन है, समय में, समय के संदर्भ में जीएमटी का मतलब क्या होता है? देखिए समय के संदर्भ में जीएमटी का मतलब क्या होता है ये आपको बताना है। तो ये जीएमटी का जो मतलब होता है वो क्या है, इसका फुल फॉर्म होता है ग्रीनविच मीन टाइम। क्या होता है? Greenwich mean time. Option number B हो जाएगा इसका राइट आंसर। अब यहाँ पर आपको बता दें जो एक जीएमटी होता है, एक होता है आईएसटी। क्या होता है? एक होता है आईएसटी, आईएसटी होता है आईएसटी, आईएसटी। अब ये यहाँ पर जीएमटी का मतलब तो हमने समझ लिया कि ग्रीनविच मीन टाइम्स होता है, लेकिन आईएसटी का मतलब क्या होता है? ये होता है Indian, Indian standard, standard time, Indian standard time. अब बात ये भी आती है कि आईएसटी और जीएमटी के बीच कितने समय का अंतराल है, तो ये है साढ़े पाँच घंटे। साढ़े पाँच घंटा जो जीएसटी और जीएमटी और आईएसटी के बीच जो अंतर है वो कितने, साढ़े पाँच घंटे का है। लेकिन आपको बता दें कि जो आईएसटी वाला समय होता है यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो होता है, जीएमटी से कितने घंटे ये आगे चलता है, साढ़े पाँच घंटे आगे चलता है। या तो ये कौन सा आगे चलता है, जो हमारा भारत का समय है इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है, ये जीएमटी से कितना आगे चलता है, साढ़े पाँच घंटे आगे चलता है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पंचायती राज संस्थानों की स्थापना करने वाला पहला राज्य है? तो ऑप्शन यहाँ पर देखिए सभी को पता, सबके सामने दिख रहे हैं स्क्रीन पर। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा Rajasthan. Option number A is the right answer. अब राजस्थान के किस जिले से ये शुरू हुआ था? तो ये हुआ था नागौर जिले से। राजस्थान के नागौर जिले से ये शुरू हुआ था। ये किसने शुरुआत की थी? तो ये थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ये शुरू की गई थी। ये जो हमारे उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री थे। अब ये शुरुआत कब हुई थी? ये हुई थी 2 अक्टूबर 1956 को यह लागू हुआ था। राजस्थान जो पंचायती राज लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? राजस्थान का नागौर जिला है। और ये किस उस समय जो प्रधानमंत्री पूछ लिया तो कौन थे?
ये थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। और कब की थी? 2 अक्टूबर 1956 को। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय किस राज्य में स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर आप सभी को पता होगा। तो इसका जो राइट आंसर क्या है? नीदरलैंड, यानी कि द हेग, नीदरलैंड में पड़ता है। द हेग इसका अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय है। अब आपको बता दें कि इसका जो मुख्यालय की स्थापना कब हुई थी, इसके अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी कब? ये हुई थी 26 जून 1945। याद रखिएगा ये सन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन में हमेशा कई बार यही बन जाती है, ये सन ही बन जाती है। डेट तो बहुत कम बनती है, 26 जून तो बहुत कम बनती है, लेकिन जो इसके सन है ये हमेशा बन जाती है। 1945 जो अंतर्राष्ट्रीय द हेग या नीदरलैंड में पड़ता है, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1945। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। भारत की जनगणना, भारत की जनगणना 2011 की रिपोर्ट के अनुसार, याद रखिएगा ये थोड़ा मिस्टेक हो गया है, लेकिन 2011 है। 2011 की रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाली जनसंख्या कितने परसेंट है? तो इसका जो राइट आंसर है वो कितना है? 68.884% इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन है, रंबाडा, रवांडा की राजधानी क्या है? तो रवांडा की राजधानी क्या है, इसका आपको आंसर करके बताना है। तो रवांडा की जो राजधानी है वो क्या है? Option number C Kigali. Kigali is the right answer, जो रवा की, रवा, रवांडा की राजधानी। अब यहाँ की मुद्रा की भी बात करेंगे तो मुद्रा कौन सी है? तो यहाँ पर इसकी जो मुद्रा है Rwanda, Rwanda franc, Rwanda franc इसकी क्या है? मुद्रा है। और राजधानी क्या है? किगाली। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है खाद्य और कृषि संगठन यानी कि एफ ए ओ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो कहाँ है? रोम। रोम जो कि कहाँ पड़ता है? इटली में पड़ता है। इटली, रोम कहाँ है? इटली में पड़ता है। इटली में, रोम में, इटली में कृषि और खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय यानी कि F E F A O का मुख्यालय कहाँ पर है? रोम, इटली। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, भारत में अत्यधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? तो आप सभी को पता होगा इसका आंसर। तो सबसे अधिक जो आबादी है वो कहाँ पर है? ये है मुंबई में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? देखिए सबसे पहले तो आपको बताना होगा कि सार्क, सार्क, सार्क में किस किस देश को शामिल किया गया है। तो ये हैं कौन से? एक तो है भारत, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, बांग्लादेश, श्रीलंका, श्रीलंका, नेपाल, मालदीव और अफगानिस्तान। अफगानिस्तान। कुल आठ देश हैं जो सार्क के प्रमुख सदस्य हैं। लेकिन यहाँ पर पूछा है कौन सा देश सदस्य नहीं है सार्क का, तो यहाँ पर आपको बता दें जो सदस्य नहीं है वो कौन सा नहीं है, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चीन। चीन इस देश का सदस्य, इस देश के जो सार्क का सदस्य नहीं है चीन देश। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है बांग्लादेश की मुद्रा का नाम क्या है? बांग्लादेश की मुद्रा का नाम क्या है? तो ये तो सभी को पता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बांग्लादेश की जो मुद्रा है वो कौन सी है? टका है, टका है। और बांग्लादेश की जो राजधानी है वो क्या है? ढाका। क्या है? ढाका। ढाका। राजधानी क्या है? राजधानी है ढाका। और मुद्रा क्या है? टका। अब आपको ये बताना कि रियाल किसकी मुद्रा है? रियाल, रियाल किसकी मुद्रा है? तो ये आपको बताना होगा कमेंट करके। तो जो रियाल है किसकी मुद्रा है? तो ये रियाल है सऊदी अरब की। किसकी? सऊदी अरब, याद रखिएगा सऊदी अरब की। और दिरहम किसका है? दिरहम है यूएई, यानी ये संयुक्त अरब अमीरात। और रुपया तो आप सभी को पता है किसकी है, एक तो है श्रीलंका की, इंडिया की एंड पाकिस्तान की। ये कौन कौन है? श्रीलंका, इंडिया एंड पाकिस्तान की भी कौन सी है? रुपया मुद्रा है। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस की बात करेंगे तो ये कौन सा मनाया जाता है? ये है 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। ये है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। यदि राष्ट्रीय युवा दिवस की बात करें तो वो कौन सा है? ये है 12 जनवरी, राष्ट्रीय युवा दिवस, राष्ट्रीय युवा दिवस, याद रखिएगा। अब 14 नंबर की बात करेंगे तो 14 नंबर कौन सा, कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है बाल दिवस, जो कि पंडित जवाहरलाल नेहरू के जन्मदिन पर मनाया जाता है। 11 जुलाई कौन सा दिवस मनाते हैं? ये मनाते हैं, ये मनाते हैं विश्व जनसंख्या दिवस, विश्व जनसंख्या दिवस, विश्व जनसंख्या दिवस। और 4 मार्च को कौन सा कौन सा मनाते हैं? तो ये मनाते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस। कौन मनाते हैं? राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस, याद रखिएगा। इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं इस तरह से। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, अगला है ब्रिक्स, ब्रिक्स देशों के ग्रुप का मुख्यालय कौन सा है? तो ब्रिक्स का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये है शंघाई, जो कि चीन का ही हिस्सा है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दुधवा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? देखिए ये तो सभी, सभी को पता होगा कि दुधवा नेशनल पार्क कहाँ पर है। ये हमारे है उत्तर प्रदेश में, जो कि उत्तर प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय नेशनल पार्क, ये दुधवा नेशनल पार्क यानी कि राष्ट्रीय उद्यान है। कहाँ पर, ये कहाँ है? और ये है, ये है लखीमपुर खीरी, लखीमपुर खीरी में स्थित है। लखीमपुर खीरी में यह स्थित है। चलिए, और ये उत्तर प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। चलिए अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य किस में निम्न में से कौन सा है? तो हमने अभी बताया था जो उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है वो कौन सा है? नौटंकी। चलिए अगला क्वेश्चन है, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो अमेरिका का जो राष्ट्रीय खेल कौन सा है? ये है बेसबॉल। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अमेरिका जो, अमेरिका का जो राष्ट्रीय खेल है वो कौन सा है? बेसबॉल है। अब आपको भारत का बताना है तो भारत का कौन सा राष्ट्रीय खेल है आपको कमेंट करके बताना है। इंग्लैंड का कौन सा है ये आपको कमेंट करके बताना है। चलिए दो क्वेश्चन आपके लिए हैं, चलिए बताइएगा। अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ का मुख्यालय मुख्य कार्य किस क्षेत्र में किस क्षेत्र में अनुसंधान करता है? तो डीआरडीओ की बात करेंगे तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 33 का ये हो जाएगा रक्षा अनुसंधान। रक्षा अनुसंधान जो डीआरडीओ का मुख्य कार्य है रक्षा अनुसंधान। Option number D is the right answer. चलिए अगला जो क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्र भारतीय ज्ञान ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा साहित्य, यानी साहित्य के क्षेत्र में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। अब ज्ञानपीठ पुरस्कार यदि साहित्य के क्षेत्र में या ज्ञानपीठ पुरस्कार की साहित्य पुरस्कारों की यदि बात की जाए तो जो संविधान की कुल जो आठवीं अनुसूची में, संविधान की जो आठवीं अनुसूची में जितनी भाषाएं वर्णित हैं, अनुसूची में जितनी भाषाएं वर्णित हैं, कितनी भाषाएं हैं? तो कुल हैं 22 भाषाएं वर्णित हैं। यदि इसमें कोई लिखता है, कुछ अच्छा लिखता है तो उसको आ, उसको ये ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है साहित्य के लिए। अब ज्ञानपीठ पुरस्कार में कितनी राशि दी जाती है? तो ये दी जाती है, ये 22 भाषाएं भाषाएं तो कितनी राशि दी जाती है? ये दी जाती है 11 लाख रुपए और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है और बाघ देवी की कांस्य की मूर्ति दी जाती है, बाघ देवी की कांस्य की मूर्ति दी जाती है। ये होता है पुरस्कार। चलिए अगला क्वेश्चन की बात करेंगे, भारत का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य है ये कौन सा है? ये गुड़घर घुड़खर जंगली यानी जंगली गधा अभ्यारण्य। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए दुधवा नेशनल आपको पता है कहाँ पर पड़ता है, ये आपको कमेंट करके बताना है यदि आपने देखा होगा पीछे तो।
यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ।
तो कैसे लगा वीडियो आप कमेंट करके बताएं। तो thank you, take care and bye bye.